JSSC के विभिन्न एग्जाम को ध्यान में रखते हुए और SCIENCE का इंपॉर्टेंस को देखते हुए आपको MCQ के थ्रू, के थ्रू यहाँ पे SCIENCE का रिवीजन करवाया जा रहा है, जिसमें दो सेक्शन या दो सब्जेक्ट जो है हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें CHEMISTRY के अंतर्गत आपको 500 क्वेश्चन डिस्कस किया गया और उसके बाद हम लोग फिजिक्स को यहाँ पे डिस्कस किए, जिसमें 690 प्रश्न को आपको बताया गया। इन दो सेक्शन को कंप्लीट करने के बाद अब तीसरे सेक्शन की ओर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, जो कि Biology से संबंधित है। तो इस तरह से अब आने वाले वीडियो में Biology से रिलेटेड आपको 450 प्रश्नों को डिस्कस किया जाएगा और इस तरह से संपूर्ण जो जीव विज्ञान है उसका यहाँ पे आपको रिवीजन करवाया जाएगा MCQ के थ्रू। और आपको पता ही है यहाँ पे जितने भी MCQ बताए जाते हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड है। तो इस तरह से क्वेश्चन का एक स्टैंडर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा और इससे पता चलेगा कि किस तरह के प्रश्न इस टॉपिक से आ चुके हैं और आने वाले परीक्षाओं में किस तरह के प्रश्न जो है आने की संभावना है। तो आज का जो टेस्ट है वो एक्चुअली यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्लास टेस्ट 9 है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग 8 टेस्ट जो है फिजिक्स और CHEMISTRY में कवर कर चुके हैं। लेकिन Biology के संदर्भ में देखा जाए तो ये टेस्ट 1 ही होगा और इस तरह से आज 120 प्रश्नों के इस टेस्ट में से कुछ प्रश्नों को यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। अभी हम यहाँ पे कम प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वैसे थोड़ा सा प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे ज़्यादा डिस्कस करेंगे और इस तरह से आने वाले समय में 450 क्वेश्चन आपको यहाँ पे डिस्कस करवा दिया जाएगा। बेसिक चीज़ यहाँ पे हम बताने का प्रयास करेंगे, बाकी अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आता है, डिटेल वाइज अगर जानना है तो उसके लिए आपका जो नोट्स है उसको आप प्रेफर कर सकते हैं। तो Biology का जो पहला टेस्ट है वो फर्स्ट चार चैप्टर से रिलेटेड है। पहला जो चैप्टर है वो है परिचय, इंट्रोडक्शन। दूसरा जो चैप्टर है वो जीवधारियों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। तीसरा जो चैप्टर है वो है कोशिका, सेल, और चौथा है ऊतक यानी कि टिश्यू। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या बोलता है। तो पहला प्रश्न है, जंतु विज्ञान जूलॉजी अध्ययन करता है केवल जीवित जानवरों का, केवल जीवित वनस्पति का, जीवित और मृत जानवर दोनों का, जीवित और मृत वनस्पति दोनों का। तो यहाँ तो पहले से टिक आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे जो जूलॉजी होता है, हम जानते हैं कि जूलॉजी जो होता है वो जंतु विज्ञान होता है, बोटनी जो होता है वो वनस्पति विज्ञान होता है। ये तो बेसिक चीज़ है जो कि आपको शुरुआत में ही देखने को मिलता है जब हम Biology पढ़ते हैं। तो वहाँ पे आपको ये ध्यान, बस यहाँ पे ये ध्यान रखना था कि चाहे वो जानवर जीवित हो चाहे वो जानवर मृत हो, तो इस तरह से मृत जानवर या जीवित जानवर किसी का भी अगर हम अध्ययन करते हैं तो वो जूलॉजी के अंतर्गत आता है। और फादर ऑफ जूलॉजी कौन है ये आप कमेंट में बता सकते हैं। उसके बाद सेकंड दिया गया है सूची मिलान करने के लिए। एक साइड दिया गया है कि यहाँ पे पक्षी है, वंशागति है, पर्यावरण और जीवाश्म है। दूसरे सूची में दिया गया है कि पक्षी का अध्ययन को हम क्या कहते हैं वो आपको मिलाना है। तो यहाँ पे हम लोग चलिए एक एक करके यहाँ पे मिलाते जाते हैं। तो यहाँ पे आपका पक्षी का जो अध्ययन दिया जाता है, किया जाता है उसको और ऑर्नियोलॉजी कहते हैं। देखिए ये जो भी आप किताब रेफर कर रहे होंगे उसमें फर्स्ट चैप्टर में ही एक लिस्ट आपको मिल जाएगा, उस लिस्ट को आप याद करने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ जो भी क्वेश्चन आपको बताया जा रहा है वो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और लगभग 30 प्रश्न आपको इसी तरह से देखने को मिलेंगे। तो कोई भी ऐसा चीज़ जो कि आपके नोट्स में नहीं है और यहाँ पे आप दिख रहा, आपको दिख रहा है तो आप उसको या अपने नोट्स में लिख सकते हैं। दूसरा चीज़ ये बताना हम भूल गए कि आपका फिजिक्स और CHEMISTRY का जो क्वेश्चन करवाया गया था उसका कंपाइल पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। और दूसरा चीज़, अभी जो हम क्वेश्चन करवा रहे हैं Biology का, उसका भी पीडीएफ हम यहाँ पे डाल देंगे। आपका काम है, हम हमेशा पिछले टेस्ट में भी आपको बता रहे थे या सॉल्यूशन वीडियो में भी बता रहे थे कि ये जो पीडीएफ क्वेश्चन का दिया जा रहा है उसको पहले आप सॉल्व कीजिए और उसके बाद सॉल्यूशन वीडियो को देखिए तो ज़्यादा फायदा होगा। और नहीं तो आप अगर पहले ही वीडियो देखना चाहते हैं तो भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले वीडियो देख लीजिए, फिर क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, फिर देखिए कि कितना आप याद कर पाते हैं, कितना गलती होता है। इस तरह से भी आप कर सकते हैं। जैसे भी है, मतलब इतना प्रश्न जो है आपको याद हो जाना चाहिए। देख लीजिए यहाँ पे 500 क्वेश्चन है, 690 क्वेश्चन यानी 700 के आसपास है, फिर यहाँ पे आपका 450 क्वेश्चन है। तो इस तरह से काफ़ी क्वेश्चन आपको यहाँ पे करवा दिए जा रहे हैं, 1600-1700 क्वेश्चन करवा दिए जा रहे हैं। अगर SCIENCE में इतना क्वेश्चन को भी आप बेहतर तरीके से तैयार करके जाइएगा तो उम्मीद करते हैं 20 में से तो 17-18 क्वेश्चन आप आराम से बना लीजिएगा। और कुछ तो इतना प्रश्न को बनाते बनाते आपका बेसिक आइडिया भी आ जाएगा। एक होता है ना, कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाता है, जो कि डायरेक्टली अगर इस टेस्ट में आपको वो क्वेश्चन ना भी दिखे, लेकिन इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं ये जो क्वेश्चन है आपको उस क्वेश्चन को बनाने में जो कि आप पढ़ के नहीं गए हैं वहाँ हेल्प करेगा। होता है ना कभी ऑप्शन मिल गया या ऑप्शन से एलिमिनेट कर लिए, सीधे सीधे तो नहीं पूछता है लेकिन मिलता जुलता क्वेश्चन आता है तो हम बना लेते हैं। इसलिए टेस्ट बनाना बहुत ज़रूरी है और सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ही बनाना चाहिए आपको, अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अवेलेबल है तो। चलिए, तो यहाँ पे हम लोग वंशागति के बारे में देख रहे थे। वंशागति जो अध्ययन किया जाता है वो जेनेटिक्स में अध्ययन किया जाता है। पर्यावरण तो बहुत आसान है, इकोलॉजी हम लोग करते हैं, जीवाश्म जो है पेलियोबायोलॉजी में हम लोग अध्ययन करते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे अगर सही ऑप्शन देखिएगा तो ऑप्शन बी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फूलों के अध्ययन को फ्रेनोलॉजी कहते हैं, एथोलो एथोलॉजी कहते हैं, एग्रोस्ट्रोलॉजी कहते हैं, पैलिनोलॉजी कहते हैं। यहाँ चार ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है फूलों के अध्ययन के बारे में। फूलों के अध्ययन को हम लोग एथोलॉजी कहते हैं। याद करने का आप थोड़ा-थोड़ा प्रयास कीजिएगा क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं और अभी आने वाले जो समय है उसमें आपको पता चलेगा भी। दूसरा चीज़ यहाँ फ्रेनोलॉजी यहाँ पे दिया गया है, तो ये फ्रेनोलॉजी में हम लोग जो है वो मस्तिष्क का अध्ययन करते हैं। तो इस तरह से अगर कभी पूछा जाए मस्तिष्क के अध्ययन को क्या कहते हैं तो फ्रेनोलॉजी, ये भी आप याद रखिएगा। दूसरा है एग्रोस्ट्रोलॉजी अगर पूछा जाए तो इसका अध्ययन हम लोग किस चीज़ में कर, किस चीज़ के बारे में करते हैं इसमें, तो घास का अध्ययन करते हैं। और पैलिनोलॉजी जो है इसमें हम लोग पराग कण के बारे में यहाँ पे पॉलिनेशन वगैरह हम लोग पढ़ते हैं ना, तो पराग कण के बारे में यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। तो आपको बाकी जो चार ऑप्शन हैं वो भी हम बताने का प्रयास कर रहे हैं ताकि अगर यहाँ से भी सवाल पूछा जाए तो वो भी आपका सही हो जाए। तो इस तरह से फ्रेनोलॉजी में मस्तिष्क का अध्ययन, एथोलॉजी तो फूलों का अध्ययन हो गया, एग्रोस्ट्रोलॉजी हो गया घास का अध्ययन, और पैलिनोलॉजी जो हो गया वो पराग कणों का अध्ययन हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है। पहला दिया गया है इक्सियोलॉजी करके दिया गया है, एंटोमोलॉजी दिया है, पैरासिटोलॉजी दिया है और मेलाकोलॉजी दिया गया है। तो इस तरह से चार ऑप्शन में आपको सही ऑप्शन बताना है कि कीट का अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं। तो कीट का अध्ययन को हम लोग कहते हैं एंटोमोलॉजी। तो इसका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। बाकी अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये जो आपका दिया गया है इक्सियोलॉजी करके जो उच्चारण है, हो सकता है कि कुछ दूसरा भी उच्चारण होता होगा, आप देख लीजिएगा। यहाँ पे इसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में मत्स्य विज्ञान, और इससे आपको पता चल गया होगा इसमें हम लोग जो है मछली के बारे में अध्ययन करते हैं, इसीलिए इसका शायद हिंदी नहीं दिया गया होगा यहाँ पे, ताकि आराम से यहाँ पे पकड़ा जाता है, इसीलिए नहीं दिया होगा। तो इस तरह से हो गया। फिर है पैरासिटोलॉजी जो है, पैरासिटोलॉजी जो है उसमें हम लोग किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, परजीवी का है, पैरासाइट जो हम लोग करते हैं ना, तो इस तरह से परजीवी का हम लोग जब अध्ययन करते हैं तो पैरासिटोलॉजी कहते हैं। फिर है मैकोलॉजी जो होता है, मैकोलॉजी मतलब होता है अगर आप जीवधारियों का वर्गीकरण पढ़िएगा तो वहाँ पे एक कैटेगरी आपको पढ़ने को मिलेगा मोलास्का। तो ये मोलास्का का जब जो घोंघी वगैरह होता है ना, तो ये जो अध्ययन करते हैं उसको हम लोग मैलाकोलॉजी के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित विषय में कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। इकोलॉजी है, पारिस्थितिकी विज्ञान, अनुवांशिक विज्ञान, जेनेटिक, जनानिकी, डेमोग्राफी और वायरस विज्ञान, वायरोलॉजी। तो इस तरह से इसका तो बहुत आसान है कि जनसंख्या के बारे में यहाँ पे जब हम लोग अध्ययन करते हैं तो वो डेमोग्राफी में आता है। इकोलॉजी तो आप जान ही रहे हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान यहाँ दिया है, इसका सबका हिंदी दिया है, तो इसे आपको चारों ऑप्शन बताने का कोई आवश्यकता है नहीं, आप उसे समझ लिए होंगे। फिर यहाँ पे दिया गया है वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम क्या क्या हुआ। देखिए अलग-अलग किताब में ये अलग-अलग मिलता है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन डी सही आंसर दिया गया है, लेकिन इसको हम रिजिड होकर यहाँ पे नहीं बताएंगे, जो आंसर दिया था वो हम आपको बता दे रहे हैं। अलग-अलग थ्योरी के अनुसार ये जो है आपको चेंज देख, होता हुआ देखने को मिल जाएगा, इसलिए इसको बहुत ज़्यादा रिजिड होकर आपको पढ़ना नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन डी सही आंसर है, वो आपको हम बता दिए। चौथा, सातवां क्वेश्चन है, विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं। अगर आप अलग-अलग कल्चर के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसका या तुलना कर रहे हैं, जैसे मौर्य कल्चर हो गया, है ना, वैदिक कल्चर हो गया, तो इस तरह से अगर हम तुलना कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं वो आपको पूछा गया है। तो इसको बोलते हैं हम लोग इनोलॉजी या इथनोग्राफी या इथोलॉजी या एथिक्स कहते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है इनोलॉजी। इनोलॉजी में जो है हम अलग-अलग मानव जाति के विज्ञान के बारे में अध्ययन करते हैं। होता है ना कि अलग-अलग समुदाय है या मानव जाति है, उसका हम अध्ययन करते हैं और उसके बीच हम ना कंपेयर करते हैं, हो सकता है इस तरह से किया जाता होगा। उसके बाद ये जो होता है इथनोग्राफी होता है, इसका हिंदी अगर देखिएगा तो इसका मिलता है नृ वंश नृवंश विज्ञान के तौर पे इसको हम लोग जानते हैं। नृवंश विज्ञान में क्या होता है, कोई विशेष संस्कृति या समुदाय का अगर लेखा जोखा प्रदान किया जाता है या उसका अध्ययन किया जाता है तब हम लोग उसको नृवंश विज्ञान के नाम से जानते हैं। मतलब किसी भी एक विशेष समुदाय के बारे में अध्ययन कर रहे हैं तो हम लोग उसको इथेनोग्राफी के नाम से जान सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका दिया है इथोलॉजी। इथोलॉजी जो होता है वो आचार शास्त्र होता है, मतलब नीति शास्त्र टाइप से जो होता है ना। देखिए इथिक्स जो है नीति शास्त्र जो हम लोग पढ़ते हैं, यूपीएससी में एक सिलेबस भी है, तो उस तरह से ही मिलता जुलता आचार शास्त्र है। तो इस तरह से आचार शास्त्र हो गया और इथिक्स तो नीति शास्त्र होता है जो कि आपका यूपीएससी के सिलेबस में देखने को मिलता भी है या बहुत सारे स्टेट पीसीएस के सिलेबस में भी देखने को मिलता है। अब क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुणन और पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं। तो जैविक जगत में होने वाला जो भी काम हो रहे हैं या गुण हो रहे हैं, उसके जो भी कैरेक्टर हैं या जो भी पद्धति है, अगर उसके बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ते हैं तो उसको हम लोग क्या कर सकते हैं। कहने का मतलब है सीधा सीधा यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि अगर जीवित वस्तुओं के कार्य और उनकी विशिष्टताओं का वैज्ञानिक अध्ययन हम लोग करते हैं, कोई भी जीवित जगत है उसका जो कार्य है या उसका जो विशिष्टता है उसके बारे में अगर कोई वैज्ञानिक अध्ययन कर रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं। तो चार ऑप्शन दिया गया है, बायोनिक्स है, फिर बायोनोमिक्स है, फिर बायोनोमी है, बायोमेट्री है। तो मिलता जुलता है यहाँ पे चारों ऑप्शन, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बायोनिक्स। बायोनिक्स में हम लोग क्या होगा, कोई भी जीव जंतु है तो उसका जो काम होता है या उसका जो विशिष्टता है उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। कोई भी जंतु होता है ना तो उसका अपना कुछ काम होता है, उसका कुछ अपना विशेषता, गुण मतलब क्या हो गया, विशेषता होता है। तो उसके बारे में जब हम अध्ययन करते हैं तब हम कहते हैं कि वो जो है वो किससे रिलेटेड है, बायोनिक्स से रिलेटेड है। तो इस तरह से ये बायोनिक्स आपका हो जाएगा। तो बायोनिक्स है। बाकी अगर हम देखेंगे बायोनोमी बायोनॉमिक्स है, ये बायोनॉमिक्स जो है उसमें बोलता है पारिस्थितिकी के बारे में हम लोग थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, या देखिए इकोलॉजी से ही रिलेटेड होगा, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस है ना आ, मिलता होगा, इसीलिए इसको बायोनॉमिक्स कहा गया है। लेकिन अगर सर्च कीजिएगा तो आपको यहाँ पे मिलेगा पारिस्थितिकी का जीव मापन करके यहाँ पे देता है। तो देखिए बहुत सारा डिटेल डिटेल सब्जेक्ट है, तो बेसिक चीज़ आपको जान लेना है कि पारिस्थितिकी का जब जीव मापन करते हैं तो बायोनॉमिक्स में आ जाता है। फिर बायोनॉमी जो होता है, बायोनॉमी में होता है जीवन के लिए या जीवन के नियमों से संबंधित जो विज्ञान होता है उसको हम लोग बायोनोमी बोलते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे जो जीवन है, जीवन से रिलेटेड अगर कोई नियम है उससे संबंधित अगर हम का अध्ययन कर रहे हैं तो बायोनोमी हो जाएगा। उसके बाद है आपका यहाँ पे ये बायोमेट्री। बायोमेट्री में यहाँ पे सॉरी यहाँ पे जीव मापन यहाँ पे नहीं होगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जीव मापन बायोमेट्री जो होगा यहाँ पे होगा, और ये जो होगा आपका जीव पारिस्थितिकी होगा, जीव पारिस्थितिकी होगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे जीव पारिस्थितिकी होगा, पारिस्थितिकी होगा, और ये जो होगा वो जीव मापन होगा। तो जीव मापन इस तरह से यहाँ पे ये जीव मापन होगा।
अब और दो क्वेश्चन देख लेते हैं, बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे इसको कंप्लीट करेंगे या आगे के प्रश्न को डिस्कस करेंगे। ये शुरुआती वीडियो था इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन को यहाँ पे हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं अभी। फिर पैलियो वनस्पति यानी पैलियो बोटनी के अंतर्गत क्या अध्ययन करते हैं? जंतु जीवाश्म का, शैवाल का, फफूंदी का, इनमें से कोई नहीं। तो इस तरह से यहाँ पे हम लोग जो अध्ययन करते हैं पादप के जीवाश्म का करते हैं। पादपों का जो जीवाश्म होता है यानी कि जीवों का जो अंश है, सड़ा गला चीज जो बचा हुआ है, तो उस तरह से इसका जब हम लोग अध्ययन करेंगे तो उसको हम लोग बोलते हैं ये पैलियो बॉटनी। तो ये तो कहीं पे आपको देखने को मिल नहीं रहा है, इसीलिए ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे बहुत ही आसान सवाल है, रेशम कीट का पालन को कहते हैं, तो रेशम कीट का पालन को एपीकल्चर करते हैं, हॉर्टिकल्चर या सेरीकल्चर या फ्लोरिकल्चर। तो यहाँ पे थोड़ा सा आसान आपको देखने को मिल रहा होगा, इसको हम लोग सेरीकल्चर के नाम से जानते हैं। एपीकल्चर में आपका क्या होता है, मधुमक्खी यहाँ पे क्या किया जाता है, पालन किया जाता है। हॉर्टिकल्चर में आपको बागवानी किया जाता है, फ्लोरिकल्चर में यहाँ पे आपका फूल वगैरह सबका खेती वगैरह किया जाता है। तो इस तरह से आज हम लोग यहाँ पे शुरुआती वीडियो था इसलिए केवल 10 क्वेश्चन यहाँ पे देख रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको लगातार मिलते जाएगा और इस तरह से वहाँ ज़्यादा क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करने का प्रयास करते करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।